ऐसे और वीडियो को देखने के लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं और बेल आइकन को जो क्लिक करें हलो फिरिंट्स मिना नम है उज्जुल और आज के इस वीडियो में मैं आपको कंपेर करने वाला हूँ हुआवे P20 Lite को एंड एसुस जेनफोन 5 Lite को ये दोनों ही स्मार्टफोन इंडिया में जल्धी लॉंच होने वाले हैं इन दा सेम प्राइस सेग्मेंट इस वीडियो को पूरे लास्ट तक देखें वीडियो के लास्ट में आपको अल्टिमेटली खुद पता चल जाएगा कि कौन से स्मार्टफोन आपके लिए बेटर होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब करें चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं सबसे पहले हम लोग इन दोनों स्मार्टफोन का डिस्प्ले कंपारिजन करते हैं जेनफोन फाइब लेट में आपको 6 इंच फूल HD डिस्प्ले मिलता है विट 18 इस्टु 9 एस्पेक्ट रेशी हो इन दोनों स्मार्टफोन का डिस्प्ले काफी अच्छ है अब हम लोग कंपेर करते हैं इन दोनों स्मार्टफोन में प्रोसेसर एं जीप्यू की एसू जेनफोन फाइब लेट में आपको Qualcomm Snapdragon 630 मिलेगा विट Adreno 506 Huawei P20 Lite में आपको High Silicon Kirin 659 प्रोसेसर मिलेगा विट GPU Mali TA30 MP2 प्रोसेसर के कंपेरिजन में एसू जेनफोन फाइब लेट का प्रोसेसर ज्यादा बेटर है इन दोनों ही स्मार्टफोन में आपको Latest Android 8.0 Oreo का अपडेट मिल जाता है अब हम लोग कंपेर करते हैं इन दोनों स्मार्टफोन में रियर कैमरा की एसू जेनफोन फाइब लेट में आपको Dual 16MP प्लस 8MP का कैमरा मिलता है विट Aperature 2.0 और इसमें जो Secondary Lens है वो 1 and a 20 degree है P20 Lite में आपको Dual 16MP प्लस 2MP का कैमरा मिलता है विट Aperature 2.2 अब हम लोग कंपेर करते हैं इन दोनों स्मार्टफोन में आपको LED Flash है रियर कैमरा के कंपेर करते हैं इन दोनों स्मार्टफोन में फ्रन्ट कैमरा की एसू जेनफोन फाइब लेट में आपको Dual 20MP प्लस 8MP का कैमरा मिलता है विट Aperature 2.0 Huawei P20 Lite में आपको 16 Megapixel का camera मिलता है with aperture 2.0 Front camera के comparison में ASU Genphone 5 Lite का front camera थाफ भी बेतरीन है अब हम लोग compare करते हैं इन दोनों smart phones में RAM और इंटरने स्टोरेज की ASU Genphone 5 Lite आपको दो अलग-अलग variant से मिलेगा 3GB RAM प्लस 32GB internal storage and 4GB RAM प्लस 64GB internal storage Huawei P20 Lite आपको एक variant से मिलेगा 4GB RAM प्लस 64GB internal storage अब हम लोग compare करते हैं इन दोनों smart phones में battery capacity की Genphone 5 Lite में आपको 3300 mAh battery capacity मिलता है Huawei P20 Lite में आपको 3000 mAh battery capacity मिलता है और इन दोनों smart phones में fast charging का support दिया गया है So friends यह तो fully detailed comparison between Huawei P20 Lite and ASU Genphone 5 Lite ASU Genphone 5 Lite का price approximately 15,000 to 20,000 होने वाला है और Huawei P20 Lite का price approximately 20,000 होने वाला है So मेरे recording आपको definitely ASU Genphone 5 Lite लेना चाहिए इसमें आपको better processor, better camera, better battery मिलता है यह ज्यादा value for money smartphone है So friends आशक करता हूँ यह video आपको जरूर पसंद आया होगा और इस वीडियो से आपको ASU Genphone 5 Lite और Huawei P20 Lite के बारे में सभी information मिल गया होगा अगर आपको यह video पसंद आया होगा तो please like and subscribe करें मेरे चैनल को for the latest upcoming videos Thank you so much for watching I'm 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 I'm